दौलपर जिले से मुन्ना फारुकी की बीरो रिपोर्ट के नुसार गोली मारकर वृद्ध की हत्या कोत वाली थाराच शेत्र के गाव साड़ा निवासी हकीम सिंग पुत्र नारायन सिंग त्यागी उम्र 55 बरस जो की एक प्रॉपर्टी डीलर का काम करता है बुद्वार दो हर एक बजे करीबन वो कचहरी से अपनी स्कूटी पर बैट कर अपने घर जा रहा था उसी वक्त महराना स्कूल के गेट के बराबर में अग्यात लोगों ने उसे रोक कर उसके उपर बंदूक से फायर किया एक गोली उट के पेट में लगी और वह कंबीर हालत में सड़क कि पहुचे जिसके बाद एम्बूलेंस को फोन करकर एम्बूलेंस के आने से पहले ही एक व्यक्ति न अपनी कार में घायल को बिठा कर सामाने चिकेट साले धौलपूर में भरती कराया जहां डॉक्टरों ने उसका तुरंत उपचार शुरू कर दिया घटना की सूचना मिलते ही पुले सदीक शक केसर सिंग शेकावत अतिरिक पुले सदीक शक बच्चन सिंग मीना ऐसे चो नहाल गंज बाबूलाल घटना इस्तल पर पहुँचे वहां का मौका मौायना किया सारे बॉडरों की नाकामंदी करा दी गई वहीं घायल हाकिम की घंबीर हालत देखते हुए डॉक्टरों ने घायल को आगरा रैफर कर दिया रास्ते में उसकी मौत हो गई मामले में पुलिस जानकारी कर रही हमलावरों की तलाश में जुटी है मौतिक्य पुत्रा निलकुमार ने थाना निहाल गंज में मामला दर्ज कराते हुए कहा कि उसके पिता कचहरी से स्कूटी से अपने घर जा रहे थे पीछे पीछे वहे उसका ताउ का लड़का राजेश बाइक से आ रहे थे तबी महरणा स्कूल के गेट के पास दिनेश, शुभम, दीपक दे तीन अन्य लोगों ने स्कूटी रोक कर उसके पिता पर जानलेवा हमला बोल दिया और दीपक ने कट्टे से फायर कर दिया जिससे गोली पेट में लगी और शुभम ने दूसरा फायर किया जिससे गोली कान के पास होकर निकल गई सबी ये लोग रिष्टदार हैं और कोर्ट में मुकदमा चल रहा था इसलिए इन लोगों ने मेरे पिता की खत्या की है ऐसा कैना है मृतक के पुत्र का प्रात्मिगी में उसने आरोपियों को शीगर ग्रफतार कर सजा दिलाने की मांग की है कि माराना की स्कूल के सामने एक रिष्टी है किसी ने गोली मारदी है जिसको पुरंद जिनास्पताल पुचाए गया जहां से आगरा रहते है गया रास्ते में उस रिष्टी है जिसका नाम आकिम सिंग सनोब नाराहिन सिंग जाती त्याती उमर अठाउंसान निवासी सांडा कर रहने वाला है उसके परीजनों ने अभी उसके रिष्टेदारों विनेश सुभम और दीपक के खिलाव अनाम जत रिपोर्ट दीए पोर्ट मार्टम करा गया जिसका जोई